दोस्तों अंकुरित मूंग या चने खाने से काफी फायदे मिलते हैं लेकिन इसके बावजूद भी कई लोग इसके सेवन से बचते हैं वज़र है इनका स्वाद अगर आप थोड़ा मन बना कर रोजाना अंकुरित चीजों का सेवन करें तो यह आपके सहत के लिए वर्दान किस साफ़ीत हो सकते हैं ता उम्र दवायों के सेवन से बचे रहना चाहते हैं तो आज हम आपको कुछ चीजों के बारें बता रहे हैं जीने भीगो कर खाने से पूरा पोष्ण मिलता है और आप तां उम्र जीवन भर दवाईयों से दूर रह सकते हो दोस्तों अंकुरित मुंग दाल खाईए इसमें फैटिक असीड होता है इसे कडिनी प्रॉब्लम दूर होती है और दाजिशन ठीक रहता है मुंग दाल खाने से शरीर में सोडियम के इफेक्ट्स कम होते हैं और जिससे की ब्लड प्रेसर और कॉलिस्ट्रॉल को कम करने में मदद मिलती है मुंग दाल में भरपूर मादरा में सैल्यूबल फाइबर पाय जाता है जो कि आपको अपने मोटे पेट से वजन से एक्ष्टा फैट से नीजात दिला सकता है भीगा हुआ जीरा इसमें पोटिश्यम होता है इसे दिल की बिमारियां दूर होती है और बीपी कंट्रोल में रहता है इतना ही नहीं जीरे का पानी आयरन का अच्छा स्त्रोथ है आयरन की मातरा भरपूर होने से इमिन सिस्टम सही से काम करता है और कई बिमार पत्थरी में आराम मिलता है दरतल मिथी में मौजूद तत्व पत्थरी को गलाने में एहम भूमी का निभाते हैं भीगा हुआ मुनक्का खाये यह ब्लड सर्कुलेशन को बहतर करता है साथ इसके सेवन से रंग गोरा और बीपी कंट्रोल में रहता है सर्दी जुकाम हो जातो रात को सोने से पहले दूद में दो से तीन मुनक्के उबाल कर सेवन करें इसमें बीटा कैरोटीन मौजूद होता है मुनक्का को रात में वीगों का रख दें और सुबह इसका सेवन करें इससे आंकों की रौशनी तेज होती है भीगी हुई खस खस खाये इसमें जहरे या फिर बालों में लगाने से भी कई फायदे मिलते हैं भीगे हुए किश्मिष खाईए इससे ब्लड सर्कुलेशन प्रॉपर होता है और दिल की बिमारियों से बचाता है इतना ही नहीं यह स्कीन के लिए भी काफी फायदे मंद है किश्मिष का पानी लीवर और खुन को बड़ी तेजी से साफ करता है और पेट की समस्याएं जैसे कि कब्ज आदी में आरान दिलाती है भीगी हुए अलसी के बीज खाये अलसी के बीज में प्रोटीन आरेन भरपूर होता है इसको भीगो कर खाने से मसल्स टोंड होती और खुन की कमी दूर होती है इतना ही नह होती है जिससे यूरिन से जुड़ी प्रॉब्लम तूर रहती है इतना ही नहीं इससे पांचन में दुरूस्त रहता है और आखों के रौशनी तेज होती है दोस्तों हमने आपको कुछ चीज़ें बताएं जिसके भीगो कर सेवन करने से इतने सारे से धेरों फायदे मिलते ह हैं इसके लावा और भी फायदे मिलते हैं लेकिन उसका जिक्र मैंने इस वीडियो में नहीं कि अगर मैं वीडियो में जिक्र करने जाओं तो वीडियो बहुत ही बड़ा बन जाएगा तो दोस्तों इसी तरह की जानकारियों को प्राप्त करते रहने के लिए हमारे से